क्या आपको पता है उत्तर प्रदेश में एक ऐसी सीट है जहां बिहार के लोग हार जीत का अंतर तय करते हैं। यह है देश की सबसे बड़ी विधानसभा सीट साहिबाबाद, और यहीं पर yogi adityanath लगातार समाजवादी पार्टी पर हमलावर हैं। साहिबाबाद में एक कार्यक्रम हुआ था भारतीय जनता पार्टी का, जहां पर बुद्धिजीवियों को संबोधित करते हुए अखिलेश यादव पर yogi adityanath कटाक्ष कर रहे थे। yogi adityanath बोले कि जो लोग सत्ता में रहते हुए लोगों को बिजली नहीं दे पाए, वो 300 यूनिट बिजली मुफ्त में देने का वादा कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है उनको सरकार में नहीं आना है। इसके आगे जो कुछ बोला वो तगड़ा है। yogi adityanath ने कहा कि अखिलेश यादव को वादा करने के लिए निभाने की जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, वो सरकार में नहीं आ रहे हैं। और अखिलेश यादव को अंधेरे में रहने की आदत है, क्योंकि चोरों को चांदनी रात पसंद नहीं होती है। इसके अलावा भी yogi adityanath ने साहिबाबाद सीट पर, हिंदुस्तान की संभवतः सबसे बड़ी विधानसभा सीट जहां पर बिहार के लोग तय करते हैं कि कौन जीतेगा कौन हारेगा, वहां पर जो कुछ बोला है वो गौर करने लायक है। आइए समझते हैं कि साहिबाबाद में yogi adityanath क्या कर रहे हैं और जो कुछ बयान दे रहे हैं उसको दे करके उनका टारगेट क्या है। यथोचित अभिवादन स्वीकार, स्वीकार करें। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। वैसे तो सारी सीटें सभी के लिए जरूरी होती हैं, लेकिन इस वीडियो में यह समझते हैं कि साहिबाबाद सीट भाजपा के लिए या किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए जरूरी क्यों है। उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद जिले में साहिबाबाद विधानसभा सीट आती है। इस सीट का परिसीमन हुआ था आज से दो विधानसभा पहले, दो विधानसभा चुनाव पहले, यानी 12 के पहले। इस सीट पर 2017 में भाजपा के प्रत्याशी सुनील कुमार शर्मा ने तगड़ी जीत हासिल करी थी। गाजियाबाद जिले की साहिबाबाद सीट को भारत की सबसे बड़ी विधानसभा सीट भी कहा जाता है। यहां पर पहले चरण में 10 फरवरी को मतदान होता है, होना है। यहां ब्राह्मण, वैश्य, दलित, मुस्लिम और ठाकुर सबसे ज्यादा मतदाता है। कुल मतदाता 10,12,000 के करीब है और जो फिलहाल के आंकड़े अभी हैं। यहां पर बड़ी संख्या में जो वोटर हैं वो प्रवासी मजदूर हैं। प्रवासी मजदूर यानी काम करने के लिए अलग-अलग इलाकों से आए हुए लोग जो यहीं पर बस गए हों। सूबे के सबसे बड़े विधान-, विधानसभा क्षेत्र साहिबाबाद में पूर्वांचल और बिहार के लोग जीत हार का समीकरण बदल देने का मादा रखते हैं। यहां का मुद्दा भी प्रवासी मजदूरों की सुख सुविधाएं और उनकी व्यवस्था से जुड़ा हुआ है। साहिबा विधानसभा क्षेत्र जो वोट के लिहाज से है वो दो क्षेत्रों में बटा हुआ है। यहाँ के भोवापुर, पसौड़ा, करहौड़ा, नंदग्राम, सिहानी, घुकना, अर्थला, साहिबाबाद गांव, प्रहलादगढ़ी, भोवाकपुर, मकनपुर, खोड़ा गांव, ये जो इलाके आते हैं यहां पर यहां के मूल निवासी रहते हैं। इसके अलावा एक इलाका है जो इसमें इंदिरापुरम, वसुंधरा, वैशाली, कौशाम्बी, सूर्यनगर, चंद्रनगर, ब्रिज बिहार, राजेंद्र नगर, शालीमार गार्डन, लाजपत नगर, श्याम पार्क और खोड़ा की दर्जनों कॉलोनियां ऐसी हैं जहां पर प्रवासी लोग रहते हैं, प्रवासी मजदूर रहते हैं जो बाहर से आकर के यहां पर काम करते हैं और टाउन जो कहा जाता है वो इसी इलाके को कहा जाता है, जिसमें बिहार से आने वाले जो मजदूर हैं वो बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। यहां कुल एक लाख बारह हजार ऐसे मतदाता हैं जो बिहार के रहने वाले हैं और इसमें करीब चार लाख ऐसे मतदाता हैं जो पूर्वांचल और बिहार के रहने वाले हैं, यानी तकरीबन चार लाख मतदाता ऐसे हैं जिनकी अगर प्रतिशत देखें तो चालीस फीसदी है। अगर ये वोटर वर्ग एक पार्टी के साथ चला जाए तो अपने आप वो पार्टी तगड़े ढंग से जीत सकती है। और दो हज़ार सत्रह में कहा भी यही गया था कि ये जो चालीस फीसदी का मतदाता है ये एक मुश्त भारतीय जनता पार्टी के पास चला गया। इस वजह से एक लाख से ज्यादा वोटों से भाजपा दो हज़ार सत्रह में जीती थी बसपा से। साहिबाबाद विधानसभा सीट की राजनीतिक पृष्ठभूमि की थोड़ा सा बात करें तो ये दो हज़ार आठ के परिसीमन के बाद अस्तित्व में आई थी। हमने बारह बता दिया था, उसके लिए माफ करिएगा शुरू में। तो फिर साल दो हज़ार, दो हज़ार बारह में यहां पर पहली दफा चुनाव हुआ था। यहां विधानसभा चुनाव पहली दफा दो हज़ार बारह में हुआ। बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर अमरपाल शर्मा जीते थे। साहिबाबाद सीट से दो हज़ार सत्रह के चुनाव में भाजपा ने दो हज़ार बारह में जो दूसरे स्थान पर थे भाजपा के उम्मीदवार सुनील कुमार शर्मा, उनको एक बार फिर से दांव पर लगाया और इस दफे सुनील कुमार शर्मा ने अमरपाल शर्मा को न सिर्फ हराया बल्कि दो हज़ार बारह की हाल का बदला ऐसे लिया कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा वोटों से जीतने का रिकॉर्ड भी बना लिया। भाजपा के सुनील शर्मा ने अपने प्रतिद्वंदी कांग्रेस के टिकट पर उतरे अमरपाल शर्मा, जो बसपा से पहले थे फिर कांग्रेस में आ गए, उनको एक लाख पचास हजार छह सौ पचासी वोटों से हरा दिया। सुनील कुमार शर्मा को दो लाख बासठ हजार वोट मिले थे और कहा गया कि जो प्रवासी वोट चालीस फीसदी था वो बड़ी संख्या में अमरपाल, अमरपाल शर्मा के खाते में नहीं आया बल्कि वो सुनील कुमार शर्मा के खाते में गया। साहिबाबाद क्षेत्र की अगर जनता के मुद्दे की बात करें तो चूंकि यहां पर जो एक तरीके का बहुसंख्यक है, शहरी आबादी जो मानी जाती है वो प्रवासी है, तो यहां पर इंडस्ट्रियल एरिया में प्रवासी मजदूरों की सुख सुविधाएं वो मुद्दा है। और इसके अलावा जो प्रवासी मजदूरों के इलाके हैं उनकी रख रखाव, वहां मिलने वाली सुविधाएं, उन तमाम चीजों को बड़े मुद्दे पर कम से कम इस चालीस फीसदी के वोटर वर्ग में काउंट किया जाता है और भाजपा की नजर उसी पर लगी हुई है। इन दोनों के इर्द गिर्द ही साहिबाबाद की सीट घूमती है, इन्हीं मुद्दों के इर्द गिर्द। अब भाजपा और बसपा एक एक की बराबरी पर है। और इसके बाद आपको बताएं कि साहिबाबाद के अंदर एक और वोट बैंक बनता है, खोड़ा, जिसको कहा जाता है कि एक मुश्त वोट बैंक है। यहां एक लाख से ज्यादा यहां भी वोटर है, इसलिए सभी राजनीतिक दल यहां पर भी तगड़े ढंग से सक्रिय हैं। यहां का जो मुस्लिम वोटर है उस पर पहुंच बनाने के लिए सपा नेता काफी समय से सक्रिय हैं, अब आरएलडी भी आ गई है और बीजेपी यहां पर सदस्यता अभियान के जरिए बीते दिनों से लगातार काम कर रही थी। इसके अलावा ब्राह्मण और वैश्य वोटरों के बीच पीठ पैठ बटाने के बनाने के लिए तमाम छोटे बड़े आयोजन सम्मेलन भाजपा की तरफ से करवाए जा रहे थे और अब योगी आदित्यनाथ वहां पर पहुंच चुके हैं। और इसके अलावा एक और पार्टी का जिक्र करना बेहद जरूरी है जो उत्तर प्रदेश के पूरे विधानसभा चुनाव में कहीं ना कहीं अप्रासंगिक है, वो है दिल्ली की आम आदमी पार्टी। यहां काफी सक्रिय है इस सीट पर। चूंकि ये कामगारों वाला इलाका है तो आम आदमी पार्टी का जो मैनिफेस्टो है वो कामगार लोगों के बीच में कुछ हद तक किसी भी पार्टी के मैनिफेस्टो या जो वादे हैं उससे ज्यादा कामयाब रहेगा, उससे ज्यादा असर डालने में कामयाब रहेगा। और इसके जवाब में भाजपा के पास योगी आदित्यनाथ हैं और उनको प्रचार पर लगा भी दिया है। yogi adityanath वहां पर गए तो कम से कम कामगारों के मुद्दों को बिना छुए हुए एक तरीके से गोल घेराबंदी कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि कामगारों के मुद्दे को इतना उठाया ही ना जाए और अंदर ही अंदर भाजपा जो है वो यूनियन बना करके, जो अभी कहा गया कि बुद्धिजीवियों का सम्मेलन हो रहा था, तो बुद्धिजीवियों के सम्मेलन से आप समझिए कि जो ऐसे लोग हैं जो यूनियन के अध्यक्ष हैं, यूनियन में पदाधिकारी हैं, छोटे-छोटे कॉलोनीज में अपने आप की पैठ रखते हैं, उन लोगों से बातचीत की गई। तो यहां पर योगी आदित्यनाथ ने कहा कि समाजवादी पार्टी, बसपा और कांग्रेस सहित सभी दल हम पर कोविड महामारी के दौरान गायब रहने का आरोप लगा रहे थे, जबकि असलियत ये थी कि वो सारे लोग खुद ही गायब हो गए थे। और प्रधानमंत्री मोदी की भी तारीफ करने से नहीं चूके, कहा कि यहां पर दो टीकों पर लोगों को गुमराह करने में लगे हुए थे। ऐसे समय में लोग जब योगी मोदी जी पूरी तरह से प्रयास कर रहे थे प्रदेश और देश की जनता को सुरक्षित करने का, ऐसे समय में ये लोग इस जनता को गुमराह करने में लगे हुए थे। उन्होंने इसके आगे भी मोदी जी की तारीफ करी। उन्होंने कहा कि मोदी जी के नेतृत्व में कोविड प्रबंधन में दुनिया के लिए भारत ने एक मिसाल कायम करी और उत्तर प्रदेश ने भी एक मिसाल कायम करी। और yogi adityanath वही आंकड़ा दोबारा से दोहरा दिया कि प्रभावी प्रबंधन के कारण से आप समझना चाहते हैं तो समझिए कि अमेरिका की तुलना में चार गुना अधिक आबादी हमारे यहां थी, उसके बावजूद भारत में महामारी के कारण अमेरिका से आधी मौतें हुई हैं। उसके अलावा उत्तर प्रदेश के बारे में भी सेम यही कहते हैं कि उत्तर प्रदेश की आबादी लगभग अमेरिका के बराबर आती है, पांच करोड़ का अंतर है, उसके बावजूद चार गुना ज्यादा वहां मौतें हुई, हमारे यहां ज्यादा बेहतर रहा। कार्यक्रम कहां था? कार्यक्रम साहिबाबाद विधानसभा के क्षेत्र के कृष्णा इंजीनियरिंग कॉलेज में आयोजित था। यहां पर प्रभावी मतदाता मतदाता संवाद कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे yogi adityanath, जो हमने आपको बताया कि प्रभावी मतदाता सम्मेलन या बुद्धिजीवी सम्मेलन, इन सबका एक ही मतलब होता है कि ऐसे मतदाता जो सिर्फ एक वोट डालने भर के औकात ना रखते हो, हैसियत ना रखते हो, बल्कि सौ पचास हजार पांच सौ वोट उनके एक वोट पर डिपेंड करते हो। तो इन लोगों को संबोधित करते हुए yogi adityanath ने कहा कि लोगों को इस तथ्य को पहचानना चाहिए कि जो लोग महामारी के दौरान उनके साथ खड़े नहीं थे, जिनके एजेंडे में विकास नहीं है, वही उनके असली दुश्मन है और उन्हें उनका समर्थन नहीं करना चाहिए। सपा पर तगड़ा प्रहार लगातार भारतीय जनता पार्टी और yogi adityanath कर रही है। इसी कड़ी में उन्होंने यहां भी कहा कि सपा जो है वो हिस्ट्री की सीटर और खूंखार लोगों को अपनी पार्टी से टिकट दे रही है। इसके अलावा इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath तमाम चीजों का जिक्र करते चले गए। इस दौरान उन्होंने राम जन्मभूमि, काशी विश्वनाथ मंदिर, कैलाश मानसरोवर का भवन का भी जिक्र किया। उन्होंने एक टिप्पणी करी लगभग कटाक्ष के अंदाज में कि वो नियमों की अनदेखी करके हज हाउस बनवाते हैं, हम नियम संगत कैलाश मानसरोवर भवन बनवाते हैं। सीएम योगी ने गाजियाबाद के मोहन नगर इलाके में घर घर जाकर प्रचार भी किया, जो आपको बता रहे हैं कि भाजपा का रणनीति क्या है। और साहिबाबाद के बुद्धिजीवियों को संबोधित करते हुए आगामी चुनाव में उन लोगों का समर्थन मांगा है।
अब कुल मिलाकर के जो भाजपा का माहौल है कि एक तरीके से जो अभी तक पिछले जब से ये सीट बनी हुई है साहिबाबाद विधानसभा सीट, तब से जो यहाँ का मुद्दा प्रवासी मजदूरों का रहा है, एक तरीके से वो कहीं और से प्रभावित होकर के आता है। जैसे बिहार के मजदूर होते हैं तो कुछ उनकी अपनी घरेलू समस्याएं होती हैं, जो बिहार की समस्याएं होंगी उससे अगर वो भाजपा से नाराज होंगे तो यहां आकर के भाजपा के खिलाफ वोट करेंगे। तो भारतीय जनता पार्टी एक तरीके से उन मुद्दों को दबाते हुए उनके ऊपर नए मुद्दे खड़े करके चुनाव को नए ढंग से जीतने की कोशिश कर रही है। इसके जवाब में विपक्षी नेता भी लगातार वहां पर कैंपेनिंग कर रहे हैं। बड़ी विधानसभा सीट है, बहुत बड़ा मैसेज जाता है और सभी को पता है कि पहले दो चरण में वोटर जिसकी तरफ चला गया, जिसकी तरफ मैसेज चला गया, आने वाले जो पांच चरण बच रहे हैं उसके लिए उन पार्टीज का रास्ता आसान हो जाएगा और वोटर को वो अपनी तरफ आसानी से आकर्षित कर पाएंगे। देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ होता है इस विधानसभा सीट पर। आपकी क्या राय है कि बिहार के जो मतदाता है वो साहिबाबाद सीट पर रह रहे हैं और वहां बाकायदा विधानसभा चुनाव में वोट भी करेंगे, तो वो किस तरह से वोट करेंगे और आपकी क्या राय बनती है कि एक बिहार के व्यक्ति होने के नाते जिसकी जड़ें बिहार से जुड़ी हुई हैं और उत्तर प्रदेश की एक विधानसभा सीट पर आपको विधायक चुनने का मौका मिल रहा है, तो आप कैसा विधायक चुनना चाहेंगे? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही साथ इस वीडियो को साझा भी करें। मेरा नाम अनुराग मिश्रा है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। कैमरे पर मेरे साथ ओम प्रकाश हैं। शुक्रिया।